देखिए आप में से काफी सरों लोग ऐसे हैं जो कि मुख्य मंत्री लगू अधमी जुना के तहट जो है फॉर्म को अप्लाई किये हुए हैं तो आप सभी जानते हैं कि 20 फरवाड़ी को सामके पांच बजए इनका जो अप्लिकेशन फर में उसको बंद कर दिया गया जैसी को लोज कर दिया गया अब जो है फर्म को आप नहीं भर सकते हैं 2023-2024 सेशन के लिए अब जो है पचीस चौबिस पचीस के लिए फर्म फिलप होगा तो उसके लिए हम अलग वीडियो ला तो प्लिस वीडियो को लाइक कर देंगे क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है तो चलिए आज का वीडियो सोरू करते हैं देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं कि बिहार लग हो उध्मिजना का जो अपीसल पोटल है यहाँ पे आप दे लेंगे ठीक है तो उसके लिए करना किया है यहाँ पे सबसे पहले आपको इजी टुनेट.com साच करना है फर्स्ट में आपको इजी टुनेट.com का जो ओफिसल वेवसाइड है देखने को मिलेगा जिसको यहाँ से ओपन कर लेंगे ठीक है ओपन करने के बाद यहां पे बिह अब क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो एक नोटीज डाउलोड होगा जिसमें जो ही सभी जनकारी को मेंसन किया गया है सबसे पहले देख सकते हैं कि इन्होंने बताया हुआ है कि जो भी जाती अधारी गड़ना हुआ था उसमें 2 करोड ठीक है 76 लाख है से परिवार है जि अब यहां पर देख सकते हैं कि कौन से काटी गड़ी में जो है गरी परिवार की संखिया कितना है और परसेंट कितना ही यहां पर जनकारी दी गई है ठीक है नीचे आएंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आप मेंसे काफी सब लोग के द्वारा पूछा जा रहा है कि कितना लोग का सेलेक्शन होगा क्यूंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें जो है मतलब डेर लाग के जो है सम्थिंग यहां पर फॉर्म मेरे हिसाब से भरा गया है ठीक है तो इसमें से किनका सेलेक्शन होगा दीक है सेलेक्शन की रिगार्डिंग हम बात करें तो कितने लो कि इसमें जो ही Rs.250 रुप्य का जो है इन्होंने बजट रखा हुआ है, तो आप सब जानते हैं कि जितना बजट रहेगा उसके हिसाब से ही जो भी लाभारती है उनका selection होगा क्योंकि budget के according ही आपको इनको selection करना पड़ेगा क्योंकि budget से ज़्यादा होगा तो फिर पैसे कहां से आएंगे ठीक है क्योंकि पैसे भी देना है न तो यहाँ पर देख सकते हैं कि धाई से क्रोड में से आप दो लाग से मालीज भाग देगे तो निकल जाएगा कि हां कितना लोग का selection almost यहाँ पर होने वाला है जो कि एक संबावित देटा है ठीक है तो इनका ही selection होगा और इन्होंने बोला हुआ है कि 24-25 में देख सकते हैं कि इन्होंने बताया हुआ है कि 1000 क्रोड रोपे का जो है budget यह यहाँ पर रखने का इन्होंने प्रवधान रखा हुआ है तो इस परकार से यहाँ पर 23-24 के लिए form को फिल किया गया है बहुत ही जल 24-25 के लिए भी सुरू किया जाएगा तो आपने जो भी जनकारी को मालीज अपने त्यार करवाया था form फिल करने सब चुक गए है तो बह यहां पर बात बोला गया है तो इहां पर इन्होंने बताया हुए ठीक है अब इहां पर हम बात कर लेते है कि इन्होंने बताया हुए सेलेक्षिन होगा जैसे कि मालेज अपने form को भर दिया हुआ है तो आपका जो ही selection कैसे होगा तो selection की regarding होएं जनकारी दिया हुआ है कि यहाँ पे थोड़ा सन नीचे आएंगे देखी यहाँ पे बोला गया है सभी जनकारी को दिया गया है कि जो भी आपका selection होगा जैसे कि मालीज अपने form को apply कर दिया सही परकार से अपने सारे application form में माई गई जनकारी को भर के अपने form को apply कर दिया अब यहाँ पे जो भी आवेदन प्राप्थ होंगे उसके बाद जो भी लभार्ती होंगे उनका जो chain होगा ना computerize randomization के तरीका से होगा यानि कि क्या होगा कि मंत्री साहब जो एक बटन प्रेस करेंगे और उसमें जितने भी लोगों ने form को भरा हुए उसमें से जिनका लख सही होगा उनका जो ही lottery के माधिम से यानि कि computer जो randomization है उसके माधिम से select कर लिया जाएगा और select होने के बाद उनका जो है सत्यापन किया जाएगा और सत्यापन होने के बाद ही उनको यहाँ पर लाभ दिया जाएगा अभी इसमें इन्होंने बताया हुआ है कि जैसे कि मालीजे सपोज करिये कि एक हजार लोग का selection हो गया ठीक है हम सपोज करने के लिए बोल रहे हैं कोई data नहीं है एक हजर लोग का selection हो गया तो उसमें से 20% लोग का जो ही waiting list में जनकारी यहाँ पर रखी जाएगी जैसे कि मालीजे जो भी लोग select होंगे उसमें से काफी सर लोगों ने document गलत दिया होगा या फिर form को गलत भरा होगा या फिर कोई ना कोई problem होगा तो उसमें से जो भी लोग reject होंगे उसमें से 20% जो waiting list में रहेंगे जैसे कि मालीजे दो सर लोग waiting list में रहेंगे example का तवर पर समझ लीजिए तो उनको जो फिर यहाँ पर लाफ दिया जाएगा तो इस तरह से इनका selection होगा ठीक है तो selection में किसी का कोई रोल नहीं है आपका लक्स जाई है तो समझे कि आपका selection हो जाएगा और लाजिम सी बात है कि जिन्हों ने form को भरा हुए हम सभी का जो है यहाँ पर selection कर पाना मुश्किल है उसमें से बहुत ही कम candidate का यहाँ पर selection होगा जिनका नसीब सभी होगा ठीक है अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि इन्हों ने बताया हुए है कि आपका जो भी पैसा है न वो दो लाग तक ही दी जाएगी उससे अधिकतम आपको पैसे नहीं मिलेंगे हाला कि आपका जो परियोजना है जिसकी जनकाई डालकर आपने फर्म को अपलाई किया हुए उसमें जो भी आपका परिजना का लागत होगा उतना रासी आपको मीलेगा नहीं तो बातों को ध्यां रखेंगे तो इन्हों जो भी toolkit बगरा होता है, machine बगरा होता है, अब यहाँ पर खर देंगे, इन्होंने जनकारी दिया हुआ है, और उसके बाद उसके जनकारी जो है पोटल पर देंगे, फिर आपको दूसरा किस्त यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है, तो दूसरा किस्त में इन्होंने बोला फिर उसका जनकारी देंगे, उधोग भी बाग के, तो उसके बाद तीसरा किस्त आपको यहाँ पर पचीस परसेंट है, यानि कि माली जे दो लाग तक आपका परिजना का लागत है, तो आपको पचास हज़ा रुपया है पर ट्रांसपर की जाएगी, और परतेक किस्त के और बाकी ने बताया हुआ है, कि इसके एश्टरा में आपको जो भी लाबुक होंग, उनको परचीचर भी दिया जाएगा, और परिजना का जो अनुसरवर होंगा, समीति के PMA द्वारा सहायता के लिए प्रती काई 5% की दर से बयाई भी किया जाएगा, इन्होंने बताया ह होगा है, तो यह इस तरह सब का सेलेक्षण होगा, और सेलेक्षण आप देख सकते हैं कि 23-24 में 25 ago रुपय कहीं रखा गया है, तो 25 ago रुपय के बजट का कोडिन ही सेलेक्षण होगा, जितना लोग का सेलेक्षण होगा, वो तो बहुत ही जल्द हैं परपाता चलीं यहां पर बीद भी भागे जो सचीव अस्तर क्योंने अपकारी होगे और इस तरह से ही आपको लाव मिलेगा तो मैंने जो अल्मोस्ट आपको सरा जनकारी बताया दिया हुए बाकी आप यहां पर देख सकते हैं कौन-कौन से छेतर में अपना जो है फॉर्म को भरे हुए है य से नहीं है कि फॉर्म को भर दी हैं तो आपको लाइब मिलेगा ठीक है तो मैंने अल्मोश्ट आपको सारा जनकारी बता दिया है और यह जो अगले पांच साल तक चलेगा अभी 23-24 के लिए फॉर्म किया गया है अब 24-25 के लिए फॉर्म फिल फोगा फिर उसके बाद 25-26 के ल लाइन आवेदन है यहां पर फूरी तरह से बंद कर दिया गया है हाला कि यहां पर आएंगे तो आपको जनकारी देखने को मिलेगा कि पांच फरवड़ी से लेकर 20 फरवड़ी के बीच में इनका फॉर्म फिल किया गया है और यहां पर पंजिकरन के बटन पर किलिक करेंग मन में किसी परकारी कोई सवाल होगा तो आप हमें नीचे कमेंट से समय कमेंट करके पूछ सकते हैं जहां तक मैं नौलेज होगी आपको बताने की कोसिस की जाएगी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद